जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN.CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर हाजिर हैं आपके सामने इतिहास का पांचवा चैप्टर, और जो चैप्टर का नाम है वो है वैदिक सभ्यता। चूँकि अभी तक आप लोगों ने प्रागैतिहासिक काल यानी प्राचीन हिस्ट्री में आप प्रागैतिहासिक काल, उसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता आपने विधिवत पढ़ लिया है। दोस्तों, जितना हमने पढ़ाया है, वो चाहे प्रागैतिहासिक काल हो चाहे सिंधु घाटी सभ्यता, उतने से ही आना है, याद रखिएगा। क्योंकि कोच हम जितने भी आपको ये वीडियो दे रहे हैं वो सब प्रीवियस ईयर के पेपर को उठाकर देखते हुए भी हम, अ, देखते हुए हम क्या कर रहे हैं, उसका एनालिसिस करके तब जाके आपके सामने ये वीडियो ला रहे हैं। अब आगे जो अगला चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है वो उसका नाम है वैदिक सभ्यता। दोस्तों, ये वैदिक सभ्यता वह सभ्यता है जब सिंधु घाटी सभ्यता का अगला चरण जब चालू, यानी सिंधु घाटी सभ्यता जहाँ से समाप्त होता है उसके बाद का जो चरण आता है उसे हम स-, अ, वैदिक सभ्यता कहते हैं। कैसे कहते हैं, क्या साक्ष्य मिलते हैं, किस, अ, आधार पर हम कह रहे हैं, ये सब विधिवत मैं बताऊंगा। उससे पहले आप थोड़ी सी बातें जानिए सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल था वो 2500 बीसी से लेकर यानी 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक माना गया है। दोस्तों, ये कार्बन डेटिंग विधि द्वारा जो रिसर्च होता है, जो खोज होता है, उसके आधार पर माना गया है। जब तक यानी वर्ष 1921 से पहले, क्योंकि हड़प्पा की खोज जो हुई थी वर्ष 1921 में दयाराम सा-, दयाराम साहनी के द्वारा हुआ था, उससे पहले हम लोग क्या समझते थे? हम लोग ये समझते थे कि सबसे जो प्राचीन सभ्यता है थी, यानी सबसे जो प्राचीन सभ्यता थी वो कौन सी थी? वैदिक सभ्यता। लेकिन जब वर्ष 1921 में सबसे पहली खुदाई हुई हड़प्पा में, जिसके खोजकर्ता थे दयाराम साहनी जी ने, तब हम लोगों को पता चलने लगा धीरे-धीरे कि नहीं भाई, सबसे प्राचीन जो सभ्यता थी वो कौन सी थी? वो हड़प्पा सभ्यता थी, जिसको हम सैंधव सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता कहा जाता है। फिर उसके बाद 1922 में खोज होता है मोहनजोदड़ो का, उसमें तो विशाल स्नानागार मिले, महाविद्यालय के साक्ष्य मिले, नृत्य की मूर्ति मिली। अब उससे ये पता लगने लगा कि भैया ये बात बिल्कुल सत्य निकल रही है। अच्छा, उसमें से खोजकर्ताओं ने बहुत अधिक तरीके से, बहुत ढेर सारे खोजकर्ता थे, सबने अपने अपने स्टेटमेंट दिया आधार पर, उसके रिसर्च के आधार पर, तत्विक यानी तत्व के खोजे गए हैं उसके आधार पर दिया कि किसी ने कहा 3500 ईसा पूर्व से लेकर 2000 ईसा पूर्व तक है, किसी ने कहा कि 3000 ईसा पूर्व से लेकर 2000 या 2500 ईसा पूर्व तक है। लेकिन जिन्होंने सबसे अच्छा साक्ष्य दिया उन्होंने बताया कि 2500 बीसी से लेकर यानी 2500 बिफोर ऑफ क्राइस्ट से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक सबसे बेहतर माना जाता है, सबसे अच्छा माना जाता है। अब दोस्तों, जो अगला हम बात करने जा रहे हैं वैदिक सभ्यता, तो जानिए पहले वैदिक शब्द कहाँ से आया, कैसे बना है, किसकी देन है ये, हम सबसे पहले बात करना जा रहे हैं दोस्तों। आप ध्यान से देखिएगा, वैदिक शब्द वेद से बना है जिसका शाब्दिक अर्थ है ज्ञान, यानी जिसका शाब्दिक अर्थ ज्ञान होता है। किसका अर्थ है ये? वैदिक, यानी आप विद्वान को पता है विद्वान किसे कहते हैं, यानी जिसके पास ज्ञान होता है। यहाँ पर देखिए वैदिक शब्द की जो उत्पत्ति होती है वो देखा जाए तो संस्कृत के एक शब्द वेद से बना है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान। भारत में सैंधव संस्कृति के बाद जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता कहा जाता है। दोस्तों, सैंधव सभ्यता यानी सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जिस नई सभ्यता का विकास होता है, यानी उसका प्रमाण मिलते हैं, उस सभ्यता का नाम है वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता। लेकिन अब आप ये सोचते होंगे कि जब सैंधव सभ्यता यानी सिंधु घाटी की सभ्यता जो थी वो नगरीय थी यानी शहरी थी, तो क्या वैदिक सभ्यता भी शहरी थी? बिल्कुल ऐसा मत सोचिए, ये ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये ग्रामीण थी। जबकि इससे पहले यानी देखा जाए तो उल्टे क्रम में आए थे ये लोग। कहने का मतलब ये है कि पहले जो इसके पहले सभ्यता थी यानी हड़प्पा सभ्यता, वो कैसी थी? वो शहरी थी, नगरी थी, लेकिन ये ग्रामीण थी। लेकिन अब याद रखिएगा, अब बहुत से स्टेटमेंट जैसे बाल गंगाधर तिलक ने अलग स्टेटमेंट दिए कि वो तिब्बत से आए थे, या स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा कि वो कहाँ से आए थे। लेकिन जो सबसे अच्छा जो माना जाता है प्रोफेसर मैक्स मूलर का सिद्धांत माना जाता है, उन्होंने कहा कि आर्य जो है वो मध्य एशिया से आए। लेकिन आइए उसके बाद हम चर्चा करते हैं, देखते हैं। आर्य का अर्थ होता है श्रेष्ठ, आर्य का अर्थ होता है श्रेष्ठ व्यक्ति। आर्यों का इतिहास वेदों से ज्ञात होता है, यानी कि आर्य कौन थे, यानी जो मध्य एशिया से आए, हमारे भारत में सिंधु घाटी, सिंधु नदी के किनारे बसना शुरू किया और उन्होंने वहाँ पर वर्ण व्यवस्था को लागू करते हुए आगे का मतलब कार्रवाई शुरू की। अब दोस्तों, अब याद रखिएगा, अगर कभी पूछा जाए कि आर्य का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो आर्य का जो अर्थ होता है यानी आर्य का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है श्रेष्ठ व्यक्ति। वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल। 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक। दूसरा जो काल आता है उत्तर वैदिक काल, 1000 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा, यानी ऋग्वेद के काल को दो कालखंडों में बांट दिया जाता है। सबसे पहला जो कालखंड था वो था ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल। दोस्तों अभी मैंने बताया कि ये जो काल है वो 1500 बीसी से लेकर यानी 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक, और उधर आप सिंधु घाटी सभ्यता में जब आपने पढ़ा था उसमें पढ़े थे 2500 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व। इसका मतलब ये है कि 250 साल आपका लैप्स हो रहा है, कहीं घट रहा है, यानी कहाँ गया वो पता नहीं चला। लेकिन दोस्तों ये साक्ष्य के आधार पर बताया जाता है, ये खोजे गए साक्ष्यों के आधार पर, मृदभांडों के आधार पर इसको बताया जाता है, तो ये आगे पीछे भी हो सकता है, इसमें आप कंफ्यूजन मत होइएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। अब देखिएगा, ऋग्वैदिक काल अथवा पूर्व वैदिक काल, यानी कि जिस काल में ऋग्वेद को लाया गया, यानी ऋग्वेद की रचना हुई, उस काल को ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल कहा जाता है। और बाकी जो तीन हैं, यानी तीन वेद हैं, कौन-कौन से हैं? सामवेद, यजुर्वेद तथा अथर्ववेद। इन सब का कालखंड है 1000 बीसी से लेकर 600 ईसा पूर्व तक। यानी जो सबसे लंबा कार्यकाल था, यानी सबसे लंबा जो समय लगा लिखने में, वो किसका समय था? वो ऋग्वैदिक काल या पूर्व वैदिक काल का। अब बात करते हैं वैदिक साहित्य को श्रुति भी कहा जाता है, जिसका शाब्दिक अर्थ है सुनना। यानी वैदिक साहित्य को श्रुति, श्रुति उसे कहा जाता है जब कोई गुरु अपना विचार प्रकट करता था या जब कोई अपना जो गुरु उपदेश देता था उसको सिर्फ सुना जाता था, उसे श्रुति कहा जाता है। इसीलिए यहाँ पर देखिए वैदिक साहित्य क्या है, यानी साहित्य मतलब जिससे वो लिखा, जो लोग पेश करते थे, जो लोग देते थे, उसे वैदिक साहित्य को क्या कहा जाता था, यानी किसी को दिया जाता था तो उसे हम वैदिक साहित्य को श्रुति भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है सुनना, सिर्फ सुनकर जो ज्ञान प्राप्त हो जाता है उसे श्रुति कहा जाता है। वैदिक साहित्य में वेद सबसे प्राचीन है, वेदों की संख्या चार है। दोस्तों याद रखिएगा, वैदिक साहित्य में बिल्कुल वेद सबसे प्राचीन है, लेकिन कौन सा वेद? सबसे जो प्राचीन वेद है वो है ऋग्वेद। यहाँ पे आपको लग गया होगा कि ऋग्वैदिक काल जब पहले है तो यानी ऋग्वेद सबसे पहला का होगा और सबसे लास्ट वाला जो होगा वो अथर्ववेद होगा। उसके बारे में आगे चर्चा करते हैं। अब देखिए वैदिक साहित्य में वेद सबसे प्राचीन है, वेदों की संख्या चार है। कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद तथा अथर्ववेद। सामवेद को चाहे यहाँ कर लीजिए चाहे यहाँ कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। उसका रीजन क्या है? सबसे पहला जो आता है वो ऋग्वेद आता है, सबसे लास्ट में जो आता है वो अथर्ववेद आता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद को वेदत्रयी कहा जाता है। दोस्तों ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद को वेदत्रयी यानी तीन वेदों के संग्रहण कहा जाता है, यानी वेदत्रयी कहा जाता है। क्योंकि ये तीनों वेद जो है देखा जाए तो कहीं ना आप, आपस में मेल खाते हैं। किसी में संगीत का उल्लेख मिलता है तो किसी में यज्ञ, पुराण यानी रीति रिवाजों का उल्लेख मिलता है या हवन कुंड का उल्लेख मिलता है। तथा वहीं अगर ऋग्वेद की बात करेंगे तो ऋग्वेद में भी दस मंडल में दस मंडल में अलग अलग प्रकार से उल्लेख मिलते हैं। लेकिन जब बात करते हैं अथर्ववेद की, तो अथर्ववेद में जो जादू टोना, वशीकरण, भूत पिशाच, मतलब देखा जाए तो नेगेटिव शक्तियों का बारे में वर्णन किया गया है। उसके बारे में हम विधिवत बताएंगे जब हम अथर्ववेद के बारे में बताएंगे आप लोगों को उसके बाद, क्योंकि जब हम अथर्ववेद बताएंगे तो उसमें आपको बता दिया जाएगा कि अथर्वा ऋषि जो थे प्राचीन काल में यानी पुनर्जन्म में एक राक्षस थे, तो जब इस जन्म में वो पैदा हुए तो उन्होंने एक वेद की रचना की जिसका नाम था अथर्ववेद। तो अब देखिएगा, बात समझिएगा, हम उसके उल्लेख आगे करेंगे। प्रत्येक वेद के चार भाग होते हैं, यानी हर वेद के, यानी चाहे वो ऋग्वेद ऋग्वेद हो, चाहे सामवेद हो, चाहे अथर्ववेद हो या यजुर्वेद हो, सबके चार चार भाग दिए हैं। कौन कौन से हैं वो?
वैदिक संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक तथा उपनिषद। दोस्तों, दिया तो चार है, मैंने क्या बताया था, हम लोगों को विधिवेत्ता नहीं बनना है, हमें क्या करना है, इतना पढ़ लेना है, इतना पढ़ लेना जितने से एग्जाम में पूछा जाता है। हर एग्जाम का एक लेवल होता है, हर एग्जाम का एक सिलेबस होता है, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें तैयारी करनी पड़ती है। तो दोस्तों याद रखिएगा, उपनिषदों के बारे में पूछा जाता है, हम उपनिषदों के बारे में ये वेद जब पढ़ा लेंगे तो उपनिषदों के बारे में बता देंगे कौन से उपनिषद का उल्लेख क्या क्या है, कैसे उसके क्या क्रियाएँ हैं, हम सारी कुछ बता देंगे। अब ध्यान दीजिएगा, आर्यों के मूल निवास के संदर्भ में विभिन्न विद्वानों के अलग-अलग विचार हैं। दोस्तों अलग-अलग विचार हैं, सबके हैं, बहुत ढेर सारे लोगों ने अपने अपने विचार दिए कि ये कहाँ से आए, कहाँ से आए। लेकिन एक नाम याद रखिएगा, उनका नाम है प्रोफेसर मैक्स मूलर। यानी अधिकांश विद्वानों में प्रोफेसर मैक्स मूलर के विचारों से सहमत है कि आर्य मूल रूप से मध्य एशिया के निवासी थे। यानी या प्रोफेसर मैक्स मूलर ने विचार दिया कि नहीं, ये मध्य एशिया से आल्प्स पर्वत को पार करते हुए, यानी जो एशिया और यूरोप को अलग करती है पर्वत, उसको पार करके करके आए थे। ये इनके विचारों को अधिकतर अधिकांश प्रोफेसरों ने, अधिकांश रिसर्चकर्ताओं ने, यानी जिन्होंने खोज किया, उन्होंने माना भी है कि नहीं, प्रोफेसर मैक्स मूलर जी बिल्कुल सही कहते हैं। इसीलिए आप जब कभी एनसीईआरटी के खंगालते हैं तो आपको प्रोफेसर मैक्स मूलर का सिद्धांत ज़्यादा आपको प्रभावी दिखता है। यानी अब आपको पता चल गया कि कहाँ से आए हुए थे आर्य, ये, ये कहाँ से आए थे, ये आए थे मध्य एशिया से। अब बात करते हैं, देखिए अब ये तो हमने बता दिए चारों वेदों के बारे में, यानी चार वेदों में उनके बारे में बताया कि आर्य और वेद का संबंध, यानी ऋग्वैदिक यानी वेद का संबंध क्या था, क्यों हमने इसको ऋग्वैदिक काल कहा। अब बात करते हैं, देखिए पहला वेद है जो वह वो है ऋग्वेद। तो याद रखिएगा दोस्तों, कभी-कभी प्रश्न पूछ लेता है कि सबसे पुराना वेद कौन सा है, तो सबसे पुराना वेद कौन सा है, ऋग्वेद। आप देख सकते हैं इसका काल कब से कब तक का है, पाँच सौ पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर एक हज़ार ईसा पूर्व तक। अब देखिए ऋग्वेद किसे कहते हैं, जब कभी ऐसे प्रश्न आए तो उसमें देखिएगा ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहा जाता है। ऋचा जो लाइन होती है, जो लिखा जाता है श्लोक के टाइप का, उस सबके संग्रहित ज्ञान को हम क्या बोलते हैं, ऋचा कहते हैं। इस वेद में कुल दस मंडल, कभी बहुत बार प्रश्न पूछता है कि ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं, दस मंडल हैं, और कितने सूक्त हैं, तो वो सूक्तों की संख्या है एक हज़ार अट्ठाईस या दस सौ अट्ठाईस, तथा ऋचाओं की संख्या कितनी है, दस हज़ार चार सौ बासठ। ऋचाओं में बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है, कभी-कभी कुछ किसी ने लिखा है दस हज़ार छः सौ सत्तर है, किसी ने लिखा है दस हज़ार चार सौ अट्ठाईस है, लेकिन दस हज़ार चार सौ बासठ एन सी ई आर टी और आपको अन्य बुकों में मिल जाएगा। तो याद रखिएगा, जब ऐसे कभी मतभेद वाले चीज़ होते हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस करके दे देता है, जिससे आप आंसर को टिक मार्क कर सकते हैं, या तो उस प्रश्न को नहीं देता है। तो आगे की बात करते हैं। इस वेद में पढ़ने वाले ऋषि को होत्री या होता कहा जाता है। बहुत अति आवश्यक प्रश्न है ये, क्योंकि ऐसे प्रश्न काफ़ी कई बार किया जाता है कि सामवेद के पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहा जाता है या यजुर्वेद के ऋषि पढ़ने वाले ऋषि वेद ऋषि को क्या कहा जाता है। तो यहाँ पे दिया है कि ऋग्वेद के पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहा जाता है? होत्री या होता। क्या कहा जाता है दोस्तों? होत्री या होता। देखिए हम यहाँ पर इसको मार्किंग कर दे रहे हैं, होत्री या होता। ठीक है, अब बात करते हैं आठवें मंडल की। देखिए दोस्तों दस मंडल है, लेकिन दसों मंडल में हम नाम तो लिखा देंगे किसने क्या लिखा, लेकिन दसों मंडल के बारे में आप अगर विधिवत जानकारी लेना चाहेंगे तो फिर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। इसलिए गायत्री मंत्र का उल्लेख, चार वर्णों का उल्लेख, सोम देवता का उल्लेख किस मंडल में मिलता है उसके बारे में हम आपको विधिवत बता देते हैं, क्योंकि इन्हीं तीन चार चीज़ों से पूछता है प्रश्न, तो उसी के बारे में अध्ययन करिए आप। अब बात करते हैं कि आठवें मंडल के हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहा जाता है, यह भी इंपॉर्टेंट है। आठवें मंडल में जो ऋचाएं लिखी गई हैं उसे क्या कहा जाता है? खिल कहा जाता है। ये बात याद रखिएगा। ऋग्वेद के दो से सात तक के मंडल प्राचीन माने जाते हैं। दोस्तों जब ऋग्वेद की रचना होने लगी, इसको रचना किसने किया था? वेदव्यास ने किया था। उन्होंने सबसे पहले दूसरा और सातवें मंडल की रचना की, यानी पहला मंडल और आठवां, नौवां मंडल, दसवां मंडल बाद में आया है। लेकिन जो सबसे नया मंडल है वो कौन सा है? वो सबसे नया मंडल है प्रथम, यानी पहला मंडल और दसवां मंडल सबसे सबसे नया मंडल है। ऋग्वेद का जो मंडल है वो सबसे नया है। आगे बात करते हैं, ऋग्वेद के तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, गायत्री मंत्र के बारे में बहुत बार पूछा जाता है, यहाँ तक ये भी पूछा जाता जाता है कि गायत्री मंत्र किसने लिखा है, तो विश्वामित्र जी ने लिखा है, ऋषि विश्वामित्र ने लिखा है। और दूसरी बात यह है कि किसको समर्पित है, तो सविता को समर्पित है। सविता जिसको हम बोलते हैं सूर्य देवता को। ओम भूर्भुवस्व तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात्। यानी ये जो आपको गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है, इसके बारे में अनलिमिटेड बार पूछा है। तो कंपटीशन लेवल की जो तैयारी आप लोग कर रहे हैं उसमें हमेशा याद रखिएगा, जितने प्रश्नों को बार बार पूछता है उस प्रश्नों का हमेशा एकदम माइंड में सेट कर लीजिए, वो प्रश्न आना ही आना है, अनिवार्य है। अब देखिएगा इसके रचनाकार कौन है? विश्वामित्र है। यह सविता यानी सूर्य देवता को समर्पित है। कौन क्या समर्पित है? ऋग्वेद के जो तीसरा मंडल में उल्लेख मिलता है गायत्री मंत्र का। ऋग्वेद के चौथे मंडल में कृषि संबंधी साक्ष्य मिले हैं। यह भी पूछा जाता है कि ऋग्वेद किस मंडल में कृषि के साक्ष्य मिले हैं। अब सिंधु घाटी सभ्यता मत चले जाइए, वहां लिखा रहेगा कि ऋग्वेद के किस मंडल में कृषि के साक्ष्य मिले हैं। आगे देखते हैं, ऋग्वेद के नौवें मंडल के सभी 114 मंत्र सोम देवता को समर्पित है। सोम देवता किसे कहते हैं दोस्तों? सोम देवता वह देवता है जो जिसे वनस्पति के देवता, ऐसे समझिए, सोम देवता यानी वनस्पति के देवता। सोम रस होता है, एक रस होता है जो वनस्पति से बनाया जाता है, जिसको प्राचीन यानी ऋग्वैदिक काल में लोग बहुत अच्छे से और उसको पीते थे, सोमरस जिसको बोला जाता है। तो यानी सोम देवता का उल्लेख मिलता है 114 बार, यानी 114 मंत्र जो सोम देवता को समर्पित है। तो याद रखिएगा कि वनस्पति के देवता को, जैसे सूर्य के देवता हैं, जल देवता हैं, अग्नि देवता हैं, तो इसी तरीके से सोम देवता यानी वनस्पति के देवता को सोम देवता कहा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं ऋग्वेद के दसवें मंडल में चार वर्णों का उल्लेख मिलता है। दोस्तों ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जितना कि आपको गायत्री मंत्र महत्वपूर्ण है। ऋग्वेद के दसवें मंडल यानी लास्ट यानी अंतिम मंडल जो सबसे नया है, ऋग्वेद का दसवां मंडल सबसे नया मंडल है, जिसमें चार वर्णों का उल्लेख मिलता है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। जिसमें यह कहा गया है कि ब्राह्मण जो है वो ब्रह्मा जी के मस्तिष्क यानी दिमाग की उपज हैं, उनके दिमाग से निकले हैं। वहीं क्षत्रिय की बात करेंगे तो क्षत्रिय जो है भुजा, आपने देखा होगा कि क्षत्रियों को लड़ाई करते हुए यानी क्षत्रिय जो है उन हमेशा युद्ध में उनको उतारा जाता था, यानी वो भुजा भुजबल होते थे, यानी भुजाओं के वो ज्ञाता होते थे, भुजाओं से वो लड़ाई करते थे, उनकी भुजाएं मजबूत होती थी, वो अपने को इस काबिल बनाते थे। वहीं वैश्य की बात करें तो वैश्य जो है ब्रह्मा जी के जंघे से हुए थे यानी उत्पन्न हुए थे, और वहीं अगर शूद्र की बात करें तो शूद्र जो है ब्रह्मा जी के चरणों से उत्पन्न हुए थे। तो इसी वजह से चार वर्णों में इसको विभाजित किया गया, जिसे हम ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र कहा जाता है। अब बात करते हैं ऋग्वेद के मंडल एवं उसके रचयिता। दोस्तों आप इतना सिर्फ समझिएगा कि ऋग्वेद के जो मंडल और रचयिता हैं उसमें एक याद रखिएगा, हालांकि हम दसों लिखवा दे रहे हैं, इसलिए लिखवा दे रहे हैं कि क्वेश्चन का लेवल हो सकता है थोड़ा सा अपर करके वाम देवता चतुर्थ मंडल के बारे में पूछ ले या पंचम मंडल के बारे में पूछ ले, तो आप तीसरा मंडल जरूर याद रखिएगा, बाकी आप याद कर लेंगे तो बेहतर यानी बहुत अच्छा रहेगा। अब देखिएगा प्रथम मंडल जो है वो किसने, इसका रचयिता की है, वो रचयिता कौन है यानी रचना किसने किया है, तो उनका नाम है मधुच्छंदा दीर्घात्मा, ये ऋषि का नाम है, इनका नाम को याद रखिएगा। द्वितीय मंडल, द्वितीय मंडल का जो रचयिता है वो कौन है, गृत्समद। इनके बारे में भी पूछा जाता है अपर लेवल के एग्जाम में, जैसे समीक्षा अधिकारी के एग्जाम में पूछा गया है, यूपीपीसीएल के एग्जाम में भी कई बार पूछा गया है, और हाई कोर्ट आरओ के भी, भी उसमें एग्जाम में भी कई बार आ चुका है। तृतीय मंडल सबसे इंपॉर्टेंट, हम लिख भी दे रहे हैं इंपॉर्टेंट, यानी कि सबसे जो इंपॉर्टेंट है, अगर ऐसे प्रश्न जब पूछेगा तो ये इनके बारे में ज़रूर पूछेगा कि तृतीय मंडल को किसने लिखा है, तो वो मंडल किसने लिखा है, वो विश्वामित्र ने लिखा है, जिसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है, जो किसको समर्पित है, सोम देवता को समर्पित है। ठीक है, सॉरी, जो सूर्य देवता यानी कि सविता को समर्पित है। सूर्य का पर्यायवाची सविता भी होता है, मार्तंड भी होता है, दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, आदित्य, दिनेश भी होता है, तो उसी से एक पर्यायवाची सविता से भी लिया गया है। चतुर्थ मंडल का जो उल्लेख मिलता है, चतुर्थ मंडल के जो रचयिता है उनका नाम है वामदेव, ये ऋषि वामदेव हैं। पंचम मंडल अत्रि ऋषि, पंचम मंडल का रचयिता कौन है, अत्रि ऋषि। वहीं षष्ठम मंडल भारद्वाज, ऋषि भारद्वाज, इनके बारे में भी कई बार प्रश्न पूछ चुका है। तो दोस्तों याद रखिएगा, हम इस बार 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 रिपीट करते जा रहे हैं, जिनके बारे में प्रश्न पूछा है आप लोग कभी रिपीटेड अगर प्रीवियस ईयर के एग्जाम देखेंगे, एग्जाम के कॉपी को या पेपर को देखेंगे तो आप लोग को ये मिलेगा।
षष्ठम मंडल यानी छठवां मंडल कौन लिखा है? भारद्वाज। वहीं अष्टम मंडल की बात करें तो कण्व व आंगिरस ने लिखा है। नवम मंडल की बात करेंगे तो आंगिरस और काश्यप दोनों ने लिखा है। वो दसवां मंडल, हालांकि दसवां मंडल की बात करें, दसवां मंडल जिसको बोलते हैं त्रित, इंद्राणी, शची, श्रद्धा आदि ने लिखा है, यानी इनको कई लोगों ने लिखा है। इसी में वर्ण व्यवस्था का उल्लेख किया गया है। दोस्तों ये तो रहा मेरा वैदिक सभ्यता का पहला पार्ट। एक पार्ट में नहीं खत्म होने वाला है दोस्तों, चूंकि वैदिक सभ्यता में ही तो पूरी कहानी है और इसके बाद की जो कहानी है मेरे दोस्त मैं बताऊंगा आपको। और याद रखिएगा कि प्राचीन इतिहास इतना भागिए मत आप, क्योंकि अगर एक बार प्राचीन इतिहास याद कर लिए तो आप जीवन तक आपको याद रहेगा। उसका रीज़न क्या है कि जब एक बार कहानी के तौर पर इसको याद करते हैं तो आपको ये पता चलने लगता है कि जितना भी अब आधुनिक हम पढ़ेंगे वो कहीं ना कहीं प्राचीन बेस पे ही आधारित होता है। आप सोचिए अगर सिंधु घाटी सभ्यता न पढ़े होते हैं तो आपको कैसे पता चलता कि सिंधु घाटी सभ्यता का काल पच्चीस सौ बीसी से लेकर सत्रह सौ पचास बीसी तक है। यानी कि अब उसके बाद जो काल पढ़ रहे हैं हम क्या पढ़ रहे हैं? वैदिक सभ्यता। अब जब इसके बाद हम बौद्ध बौद्ध धर्म या जैन धर्म पढ़ाएंगे तो आपको छह सौ बीसी से लेकर नीचे लेके चलेंगे। तो कहने का मतलब है कि एक सीक्वेंस वाइज, क्रम वाइज आप चलेंगे तो आगे चल के आपको पढ़ाई करने में मज़ा आएगा, अच्छा लगेगा। जैसे दोस्तों समझ लीजिए कि बिल्डिंग बना रहे हैं, अगर नींव मजबूत ना हो तो फिर वो बिल्डिंग किस काम की होगी। ठीक है दोस्तों, और आगे के वीडियो में ज़रूर बनाऊंगा और इसी तरीके से आप हमारे साथ बने रहिएगा। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।